Facebook एक ऐसा प्लाटफराम जिसे हम अपने दोस्तों और रिलेटिव से बाते कर सकते हैं और Facebook के जरिये हम उन लोगों को भी बात करने के लिए रिक्वेश्ट भेश सकते हैं जिसको हम जानते भी नहीं Facebook दुनिया की सबसे पसंदिता एप्स में से एक है और इसलिए ये एप दुनिया की टॉप लिस्ट पर आती है तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ Facebook से चुड़ी एक ऐसी भूदिया कहानी के बारे में जिसे सुनकर आपके रोंग टे खड़े हो जाएंगे साल 2016 उस समय जॉन 10 क्लास में पढ़ाई करता था जॉन अपने क्लास में बहुत अच्छा पढ़ाई करता था इसलिए जॉन के क्लासमेट जॉन को बहुत पसंद करते थे जॉन हाटसेप, Facebook और Instagram इन सब चीजों से दूर रहता था क्योंकि जॉन को ये पता था कि वो अगर सोसेल मेड़ा यूस करना सुरू कर दिया तो उसके बढ़ाई से ध्यान हट जाएगा लेकिन जॉन को जब भी मन करता था तो वो एक जेंगल पर मौझूद खंडर घर पर गुमने के लिए जाता था उसकी बाद कुछ दिन ऐसे ही पीतने लगते हैं एक दिन जब जॉन अपने स्कूल से घर आता है तो वो देखता है कि टेबल पर एक पुराना फोन है तभी जॉन अपने बापा को फोन के बारे में पूछने लगता है तब ही जॉन की पापा जॉन को कहने लगते है ये फोन तुम्हारे लिए है तुम इसे यूस करो मेरा एक दोस्त मेरे से कुछ पैसे लिया था लेकिन जब उसको पता चला कि वो पैसे नहीं दे पाएगा तो वो मेरे को ये फोन थमा दिया और कहने लगा मैं जब तक तुम्हारा पैसा लोटा नहीं देता तब तक तुम ये फोन इस्तमाल करो और ना चाहते हुए भी मुझे उस फोन को लेना पड़ा जॉन को मुबाइल मिलने के बाद जॉन मन ही मन बहुत खुस होता है उसकी बाद जॉन उस मुबाइल को देखने लगता है उस मुबाइल में पहले से डाउनलोड किये हुए बहुत सारे एप्स मौजूद होते हैं जिसमें से एक फिसबुक भी होता है उसकी बाद जॉन की मन में एक फिसबुक अकाउंट खोलने का ख्याल आता है उसकी बाद जॉन एक नया फिसबुक अकाउंट खोल कर अपने सारे रिलेटिब को फ्रेंड रिक्वेश्ट भीजने लगता है जॉन को फिसबुक के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होता इसलिए वो उसे थोड़ा सा यूज करके फोन को रख देता है उसकी बाद जॉन जब अगले दिन स्कूल जाता है तो वो स्कूल में अपने दोस्तों को फिसबुक के बारे में बताने लगता है लेकिन जॉन की सारे दोस्त जॉन का थोड़ा सा मजा कुड़ाने लगते हैं क्योंकि जॉन की सारे दोस्तों को फेजबुक के बारे में बहुत अच्छे से पता होता है और इसे थोड़ा सा जॉन दुखी हो जाता है उसकी बाद जब जॉन स्कूल से घर जाता है तो वो अपना मोबाल यूस करने लगता है और मोबाल यूस करते करते कव साम हो जाता है य जोई जोन के कानू पर किसी की फुस फुस आने की आवाजी आने लगती है। इसे जोन डर के मारे उट जाता है और इधर उधर देखने लगता है। लेकिन उसके आज पास कोई भी नहीं होता। उसके बाद जोन जब अपना मुबाईल चेक करता है तो जोन की फिस्बूक एकाउंट में एक फ्रेंड रिक्वेस्ट आया होता है जिसका नाम था गेविन। उसके बाद जोन फ्रेंड रिक्वेस्ट एकसेप्ट करके मेसेज भीजने लगता है लेकिन उधर से एक भी रिप्लाइन नहीं आता। उसके बाद जोन रात को खाना कहा कर सोने के लिए चला जाता है। रात के करीब तीन वजे जोन अपने बैट पर सो रहा था। तब ही जोन की मुबाइल पर एक मेसेज आता है। मुबाइल के आवाज से जोन का आँख खुल जाता है। उसके बाद जोन देखता है कि केविन के तरफ से बहुत ही अजिवो करीब मेसेज आया होते हैं। और ये देखकर जोन बहुत डर जाता है। लेकिन तभी केविन के तरफ से एक आखरी मेसे जाता है। घर से बाहर आओ, मैं तुम से मिलने के लिए आया हूँ। उसके बाद जोन डरे से हमें दीरी दीरे बाहर जाता है। उसके बाद जोन जैसे ही अपने घर की उपर देखता है, तो घर की उपर एक सिरकटा आदमी खड़ा होता है। और ये नजारा देखकर जॉन डर के मारे धर-धर कापने लगता है और दोरते हुए घर के अंदर चला जाता है आखिर कौन है ये केविन और कौन था वो सिरकटा फूद और अब आगे क्या होने वाला है जॉन के साथ जानने के लिए कॉमेंट में पार्ट टू जरूर लिखे तो दोस्तो ये स्टोरी कैसा लगा नीचे कॉमेंट करके जरूर बताना दोस्तो अगर वीडियो अचा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना वोले तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए करें अगा झाल करें वीडियो करें तक के लिए रहा हो तोस्तो है